हम सब जानते हैं कि भारत एक खृषी प्रदान देश है जहां अलग-अलग शेत्रों में कई रंक ओर ढंक के फसल उगाये जाते हैं जहां किसी राज्य का चावल बहुत अच्छा उपता है तो वहीं किसी राज्य का गेहू बहुत अच्छा उपता है तो इसी के साथ आज हम जानेंगे कि अगर आप Heart of India जाने की अगर आप मर्ध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से ऐसे फसल है जो आप उगा कर धेरों मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो ये वीडियो उन सारे यंग फामर्स लोगों के लिए हैं जो खेती करना चाहते हैं और साथ ही उन सारे किसानों के लिए हैं जिनके पास जमेन जरूर है और वो सोच रहे हैं कि कौन सा अनाच है कौन सा फसल है जो वो उगा कर बहुत जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले अभी तक अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें. मद्य प्रदेश एक क्रिशी प्रधान अर्थे विवस्ता है, जिसमें GAV याने की Gross Value Added जो है, वो 35% याने की 35 प्रतीशत हिस्सा प्राइमरी सेक्टर है. राज्य में कुल 307 याने की 307 लाक हेक्टर में से लगभग 152 लाक हेक्टर कल्टिवेशन में है, याने की यहां पर इतने सारे हेक्टर में खेती अभी भी हो रही है. तो चलिए जानते हैं कि आप अगर आज मध्य प्रदेश में रहते हैं, तो कौन-कौन सा ऐसा profitable crops है जो आप उगा सकते हैं. तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि आप सोयाबीन की खेती करना शुरू कीजिए. ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी सोयाबीन भारत में सबसे अधिक खेती की जाने वाली फसलों में से एक है. जो भारती अर्थविवस्ता में भारती खाद्यत तेल फूल का हिस्सा होने याने की edible oil होने के कारण ये बहुत ही महत्वपून crop बन जाता है. सोयाबीन उन फसलों में से एक है जो oil seed crop है और साथ ही एक फलियानी फसल है जिसका उपयोग हाटा तयार करने के लिए भी होता है. साथी मैं आपको ये भी बता दूँ कि सोयाबीन की खेती करना फायदमन इसलिए भी है क्योंकि आज अगर हम देखें तो सोयाबीन के उतपादन में भारत विश्व पूरे विश्व में चौथे स्तान पर है. तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सोयाबीन की खेती कितने जादा स्थर पर की जाती है. इतना ही नहीं. आज बहुत से ऐसे किसान हैं जो सोयाबीन की खेती कर रहे हैं उस पर निर्भर हैं और साथी ये किसानों की अर्थ विवस्ता को सुधारने का भी काम करता है. वहीं अगर हम major growing states की बात करें, राज्यों की बात करें, तो मद्यप्रदेश इस list में सबसे पहले स्थान पर आ जाता है तो जैसा कि मैंने already आपको बता दिया, यहाँ पे 60% खेती सोयाबीन की होती है यहाँ पे मैं आपको बता दू, बहुत सारे varieties of सोयाबीन हैं जो आप असानी से उगात सकते हैं बहुत सारे राज्यों में सोयाबीन की खेती की जाती है, जैसे कि इंदोर में, धार में, उजयन में, होसांगाबाद में, etc अन्या अन्या ऐसे राज्य हैं, मद्यप्रदेश के जहां पे इसकी खेती की जाती है, वराइटी इसकी अगर हम मैं बात करूँ तो यहां पे 2500 से भी अधिक वराइटी हैं, सोयाबीन की जो अलग साइज और शेप में आते हैं, और साथी अलग कलर में भी आते हैं, जिसकी आप असानी से कर सकते हैं, मद्यप्रदेश के अलावा मैं आपको बता दू, महराश्ट्रा, राजस्तान, करनाटिका और तैलंगाना में भी सोयाबीन की खेती जादा स्थर पर की जाती है, दूसरा ओप्शन में आपको ये दूँगी जिसकी खेती आप कर सकते हैं असानी स मद्यप्रदेश में वो है गेहूं की जी हाँ, गेहूं पिछले एक दसक में 183 मिलिन मेट्रिक टन उतपादन के साथ मद्यप्रदेश की सबसे महत्वपून फसल में से एक हो गई है, जिसमें उतपादन में हर साल औसतन 11 प्रतिशत की वृद्धी हुई है, तो अगर आज ह के लिए 16.08 of the total production जो है, वो contribute करता है, यहाँ पर अगर मैं सबसे famous variety की बात करूँ तो बास्मती गेहूं सबसे जादा यहाँ पर उगाई जाती है, तो अगर हम districts की बात करें तो शेहोर हो गया, नरसिंगपूर हो गया, होशांगाबाद हो गया, दिनहारदा हो गया, अशोक 2300 से लेकर 2500 तक की कमाई आप आसानी से कर सकते हैं, आगे बरतुए तीसरा option में आपको ये दूँगी कि आप मक्के की खेती करें, मत्य प्रिदेश राज्य पारम पर एक मक्का उगाने वाले राज्यों में से है, जो कुल मक्का शेत्र का 13 यानिकी 13 प्रतीशत हिस्सा है, औ अगर आप कौन, यानि की मक्के की खेती कर रहे हैं तो, विश्व स्तर पर अगर हम देखें तो मक्का को अनाज की रानी की रूप में जाना जाता है, ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें सभी अनाजों में से highest year देने की शम्ता रखता है, यानि कि जादा उपर्च देने की ये इसलिए ये अनाजों की रानी कहलाता है, भारत में मक्का, चावल और गेहों के बाद तीसरा ऐसा सबसे महत्वपून फसल है, ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में मेज का जो production है, अगर हम देखें तो पूरे food basket में लगभग 9% यानि कि 9% तोटल contribution अगर हम food basket को देखो, तो 9% alone ये मक्का का होता है, साथी मैं आपको ये बता दूँ कि ये हमारे खाने के अलावा बाकी अन्यों चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा फाइदमन है, क्योंकि इसका इस्तमाल बहुत सारे industrial products को बनाने के लिए धी होता है, पर एक्जामपल ये starch को बनाने के लिए इस् इसके बहुत सारे इस्तमाल है और इसे लिए इसकी खेती आज बहुत ज़ादा फाइदे मन्द है, तो अगर on an average हम देखें, अगर आप इसकी खेती कर रहे हैं, तो आप एक हेक्टर में 33 से 35,000 का profit आप हर साल expect कर सकते हैं, अगला है पैडी यानि की चावल, मैं आपको बता लेकिन अगर हम एकड़ मेजर growing states की बात करें, तो सबसे जादा इसे आंद्रप्रदेश, West Bengal, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Odisha, 36 गर्ड, Punjab, Assam और सांथी मध्यप्रदेश में भी इसे बहुत ज़ादा स्थर पर उगाया जाता है, तो आज अगर आपको खेती करनी है, तो आप चावल की खेत लाने के लिए सबसे उपयुक्त है, अगर आज आप एक एकड के जमीन में बासमुती कल्टिवेट करते हैं, बासमुती की खेती करते हैं, यहां पे 23 क्विंटल आप ग्रो कर सकते हैं, और एक क्विंटल 3,405 रुपय में बिक रही है, तो अगर हम क्यालकुलेट करें, 23 x 3, 30,405 तब जाके आपको सालाना जो यह प्रॉफिट है वो हो सकता है, 78,315 रुपीज का, और आखरी आप्षिन में आपको यह दूँगी कि आप मस्टड यानि सरसो की खेती करें, सरसो के उपज के लिए भिंद शेतर की जलवायू सबसे जादा अनुकूल है, इस फसल के मौ अगर हम मध्यप्रदेश की बात करें, तो मध्यप्रदेश चौथे स्तान पर आता है, अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो, तो मध्यप्रदेश में सबसे जादा इस फसल को उगाया जाता है, जहां पर 11% of total contribution मध्यप्रदेश से होता है, अगर हम oil seed crop की बात करें, तो mustard तो आज अगर एक एकर जमीन में आप सर्सो उगाते हैं, तब जाके 5-6 quintal आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और जादा से जादा अगर आपका अच्छा होगा, मौसम और सीजन अच्छा होगा, तब जाके 6-8 quintal एक हेक्टर में उगा सकते हैं, और इसका जो profit है, वो 25,000 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इन पांचों के अलावा बहुत से ऐसे crops हैं, जो आप आसानी से उगा सकते हों, और इससे profit कमा सकते हैं, तो आज आप cotton यानि कपस की खेती कर सकते हैं, शुगर के यानि की खेती कर सकते हैं, ग्राम की खेती कर सकते हैं, तूर की ख जो अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं किसान है आपको उगाना है तो यह सारे क्रॉप्स जो अपासारी से उगा सकते हैं और इसे बहुत जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं जल्दी लोटूंगे एक अलगी इंट्रेस्टिंग किसान तब तक के लिए इस वीडियो को लाइ बारे में जानना है तो उसके लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं अब फ्रीडम प्ले स्टोर या आप्स्टोर दोनों से ही डाउनलोड कर सकते हैं थांकिवर वाचिंग फीडम गेट वाइस ब्रेक फ्री